हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसी कहानी लेकर आई हूँ जो आपको बहुत पसंद आएगी। कहानी सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को जिसने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब भी करना। दोस्तों, ये कहानी है दो पति पत्नी की जो कि गुजरात में रहते हैं। उनका नाम है वासु भाई और वीना बहन। दोनों अपनी एक यात्रा की तैयारी कर रहे थे। दोनों पेशे से डॉक्टर हैं। शादी को दो ही साल हुए हैं, अभी कोई बच्चा है नहीं, तो दो तीन दिन की जब भी उनके पास छुट्टियां होती हैं वो अपना आसपास की जगहों को घूमने के लिए अपना प्रोग्राम बना लेते हैं। आज भी वो ऐसे ही निकले, दो तीन दिन की छुट्टी थी, उन्होंने सोचा कि चलो कहीं आसपास घूम के आते हैं। तो उन्होंने इंदौर और उज्जैन जाने का निर्णय लिया। दोनों अपना अस्पताल खोल रखा है दोनों ने, और दोनों ही कुशल डॉक्टर हैं, तो अस्पताल भी बहुत अच्छा चल रहा है। तो दोनों ने यात्रा करने का जो निर्णय लिया, चल पड़े दोनों। आकाश में बादल उमड़ घुमड़ रहे थे, बारिश का मौसम आने को हो रहा था, बरसात भी आने को हो रही थी। वो मध्य प्रदेश की सीमा से लगभग 200 किलोमीटर दूर थे। पहुंचते पहुंचते बारिश तेज़ हो गई। उज्जैन जाने से पहले कुछ देर पहले वो रुके। उनको लगा कि मुझे हमें यहाँ पर चाय पी लेनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने प्रोग्राम बनाया था कि खाना तो हम मध्य प्रदेश जाकर ही खाएंगे। तो उन्होंने वहाँ पर सोचा कि हम यहाँ आसपास देखते हैं कोई जगह जहाँ पर चाय हमें मिल जाए। शहर से थोड़ी दूर आगे चले थे, उन्हें एक छोटा सा मकान दिखाई दिया। उस मकान के आगे वेफर्स के पैकेट लटक रहे थे। उन्होंने विचार किया कि ये कोई होटल होगा। वासु भाई ने वहाँ पर गाड़ी रोकी, दुकान पर गए, वहाँ पर कोई भी नहीं था। आवाज़ लगाई तो अंदर से एक महिला निकल कर आई। उसने पूछा, क्या चाहिए भाई? वासुदेव ने दो पैकेट वेफर्स के लिए कहा, उसने दिए और साथ में वासु भाई ने कहा कि दो कप चाय और बना दीजिए।
हमें ना दूर जाना है तो थोड़ा जल्दी बना दें। वो पैकेट लेकर गाड़ी में आ गए तो उन्होंने पैकेट में के वेफर्स का नाश्ता किया, लेकिन चाय अभी तक नहीं आई थी। वो कार से निकले, दुकान में रखी हुई कुर्सियों पर बैठ गए। वासु भाई ने फिर से आवाज़ लगाई। थोड़ी देर में वह महिला अंदर आई और कहने लगी, भाई, बाड़े में तुलसी लेने गई थी, तुलसी के पत्ते लाने में देर हो गई, अब चाय बन रही है। थोड़ी देर बाद एक प्लेट में दो मैले से कप लेकर वह गर्मा गर्म चाय ले आई। मैले कप देखकर वासु भाई एकदम से अपसेट हो गए। कुछ कहना ही चाह रहे थे, तभी वीणा बहन ने उनका हाथ पकड़कर रोक दिया। चाय के कप उठाए। उन्होंने अदरक और तुलसी की सुगंध वाली वह चाय पहली बार पी थी। ऐसे स्वादिष्ट और सुगंधित चाय पीकर उनके मन से सारी हिचकिचाहट दूर हो गई। उन्होंने महिला को चाय पीने के बाद पूछा, कितने पैसे? महिला ने कहा, बीस रुपये। वासु भाई ने सौ रुपये का नोट दिया। महिला ने कहा, भाई छुट्टा नहीं है, बीस रुपये दे दो। वासु भाई ने बीस रुपये का नोट दे दिया और महिला ने सौ का नोट वापस कर दिया। वासु भाई ने कहा, हमने तो वेफर्स के भी पैकेट लिए हैं। तो महिला ने कहा, ये पैसे उसी के हैं, चाय के नहीं। अरे, चाय के पैसे क्यों नहीं लिए? जवाब मिला, हम चाय नहीं बेचते, यह होटल नहीं है। तो फिर आपने चाय क्यों बना दी? अरे, अतिथि आए, आपने चाय मांगी, हमारे पास दूध भी नहीं था, ये बच्चे के लिए दूध रखा था, लेकिन आपको मना कैसे करते, इसीलिए इसके दूध की चाय बना दी। अब बच्चे को क्या पिलाओगे? एक दिन दूध नहीं पिएगा तो मर थोड़ी ना जाएगा। इसके पापा बीमार हैं, वह शहर जाकर दूध ले आते, लेकिन उनको कल से बुखार है। आज अगर ठीक हो गए तो कल सुबह जाकर दूध ले आएंगे। वासु भाई उसकी बात सुनकर सन्न रह गए। इस महिला ने होटल ना होते हुए भी अपने बच्चे के दूध से चाय बना दी, और वह भी केवल इसलिए कि उन्होंने कहा था अतिथि के रूप में आकर के हमारे लिए दो कप चाय बना दीजिए। वासु भाई ने सोचा, संस्कार और सभ्यता में महिला तो मुझसे बहुत आगे है। तभी वासु भाई ने उस महिला से कहा कि हम दोनों डॉक्टर हैं, आपके पति कहाँ हैं? महिला उनको भीतर ले गई। अंदर गरीबी पसरी हुई थी। एक खटिया पर सज्जन सोए हुए थे, बहुत दुबले पतले से। वासु भाई ने जाकर उनके माथे पर हाथ रखा। माथा और हाथ गर्म हो रहे थे और कांप भी रहे थे। वासु भाई वापस गाड़ी में आए। दवाई का अपना बैग लेकर उनको दो तीन टैबलेट निकाल कर खिलाई। इन गोलियों से इनका रोग ठीक नहीं होगा, मैं पीछे शहर में जाकर इंजेक्शन और दवाई की बोतल ले आता हूँ। और वीणा बहन को उन्होंने मरीज़ के पास बैठने के लिए कहा।
वासु भाई गाड़ी लेकर आधे घंटे में शहर से बोतल इंजेक्शन ले आए और साथ में दूध की थैलियाँ भी। मरीज़ को इंजेक्शन लगाया, बोतल चढ़ाई और जब तक बोतल लगी दोनों वहीं बैठे रहे। तब तक तुलसी और अदरक की चाय एक बार फिर बन गई। दोनों ने चाय पी और उस महिला की तारीफ़ भी की। जब मरीज़ दो घंटे में थोड़ा ठीक हुआ तो वो दोनों आगे बढ़ पड़े। तीन दिन इंदौर उज्जैन में रहकर जब लौटे तो उनके बच्चे के लिए बहुत सारे खिलौने और दूध की थैलियाँ खरीद ली। वापसी में उस दुकान के सामने रुके, महिला को आवाज़ लगाई तो दोनों बाहर निकले और उनको देखकर बहुत खुश हो गए। उन्होंने कहा, आपकी दवाई से दूसरे दिन ही ये बिल्कुल ठीक हो गए। वासु भाई ने बच्चे को खिलौने दिए, दूध के पैकेट दिए, फिर से चाय बनी, बातचीत हुई और अपनापन दोनों परिवारों में स्थापित हुआ। वासु भाई ने अपना एड्रेस कार्ड देकर उनको कहा, जब कभी उधर आना हो तो ज़रूर मिलना। और दोनों वहाँ से अपने शहर की ओर लौट गए। शहर पहुंचकर वासु भाई ने उस महिला की बात याद रखी और एक फ़ैसला लिया। अपने अस्पताल में रिसेप्शन पर बैठे हुए व्यक्ति से उन्होंने कहा, अब आगे से जो भी मरीज़ आए केवल आप उनका नाम लिखना, फ़ीस नहीं लेना, वो मैं खुद लूँगा। और जब मरीज़ आते और यदि वो मरीज़ गरीब होता तो वो उनसे फ़ीस नहीं लेते, सिर्फ संपन्न मरीज़ को देखकर ही उनसे फ़ीस ली जाती थी। धीरे धीरे शहर में उनकी प्रसिद्धि फैल गई। दूसरे डॉक्टरों ने सुना तो उन्हें लगा इससे तो हमारी प्रैक्टिस भी कम हो जाएगी और लोग हमारी निंदा भी करेंगे। उन्होंने अपने एसोसिएशन के अध्यक्ष को कहा कि आप जाइए वासु भाई से मिलिए। एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर वासु भाई से मिलने आए और उन्होंने कहा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? तब वासु भाई ने जवाब दिया, उसको सुनकर एसोसिएशन के अध्यक्ष भी पुलकित हो गए। वासु भाई ने कहा, मेरे जीवन में हर परीक्षा में मेरिट में पहली पोजीशन पर मैं आता रहा हूँ, गोल्ड मेडलिस्ट भी बना हूँ, लेकिन सभ्यता, संस्कार और अतिथि सेवा तीनों में वो गांव की महिला जो बहुत गरीब है वह मुझसे बहुत आगे निकल गई, तो भला मैं पीछे क्यों रहूं? इसलिए अतिथि सेवा और मानव सेवा में भी मैं गोल्ड मेडलिस्ट ही बनूंगा। तभी मैंने यह सेवा प्रारंभ की है। और मैं तो ये कहता हूँ कि आप सब मिलकर, हमारा व्यवसाय मानव सेवा का ही है, आप सब भी ऐसा ही करें। सारे चिकित्सकों से ये मेरी अपील है कि सभी सेवा भावना से काम करें।
गरीबों की निःशुल्क सेवा करें, उपचार करें। यह व्यवसाय धन कमाने का नहीं है, परमात्मा ने हमें मानव सेवा का अवसर प्रदान किया है। एसोसिएशन के अध्यक्ष ने वासु भाई को प्रणाम किया और धन्यवाद देकर उन्होंने कहा, मैं भी आगे से ऐसी ही भावना रखकर चिकित्सा सेवा करूँगा। तो दोस्तों, कैसे लगी आपको ये कहानी? प्रेरणादायक तो है ही, साथ में यह भी इंगित करती है कि हम चाहे पढ़ाई कितनी भी कर लें, लेकिन हमारे अंदर अगर संस्कार नहीं हैं तो वो पढ़ाई उतनी उसका मोल नहीं होगा जो मोल बिना पढ़े हुए उन संस्कारों का है, जो कि एक अनपढ़ गरीब औरत ने उसे दिखाए और बताए कि ये होते हैं संस्कार। और उन्हीं से प्रभावित होकर डॉक्टर ने गरीब परिवारों की सेवा जो है, इलाज है, वो मुफ्त करना शुरू किया। आपको यदि ये कहानी अच्छी लगी हो तो दोस्तों इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और एक विनती भी है दोस्तों, जो लोग सब्सक्राइब कर देते हैं उसको फिर से अनसब्सक्राइब कर देते हैं चैनल को, प्लीज़ ऐसा नहीं करें। हम सब एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, आप भी सपोर्ट करें। सब्सक्राइब करने के बाद फिर से अनसब्सक्राइब ना करें चैनल को। तो अभी के लिए बस इतना ही, अपनी वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। राम राम।